Hey English learners, phrasal verbs की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है और आज हम पहुंच गए हैं Day 27 पर। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। और जो चैनल पर न्यू है उनके लिए समझना ज़रूरी है कि phrasal verbs होते क्या हैं और हम इन्हें क्यों पढ़ें। तो चलिए इसी का आंसर जानते हैं। Phrasal verbs जब किसी वर्ब के साथ कोई प्रपोजिशन जुड़कर आ जाए या फिर कोई एडवर्ब जुड़कर आ जाए तब phrasal verb कहलाता है। एक एग्जाम्पल देखिए, गिव। गिव एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है देना। अब इसके साथ एक प्रपोजिशन जुड़ा अप, गिव अप, तब इसका मीनिंग चेंज हो गया, यानी कि कोशिश करना छोड़ देना या त्यागना। तो अब आप समझे कि phrasal verbs को पढ़ना कितना ज़रूरी है अगर सही मीनिंग समझना है। तो चलिए देखते हैं आज की कौन सी वर्ब है। PUT. PUT का मीनिंग होता है रखना, लगाना, उठाना, बहुत सारे मीनिंग होते हैं। सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म की बात करें तो सेम ही रहती है, PUT, PUT, PUT. चलिए देखते हैं इससे रिलेटेड phrasal verbs क्या हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। नंबर वन पर है put across. इसका मीनिंग होता है to express your ideas and opinions, अपने विचार सामने रखना, यानी कि अपनी बातों को अच्छे से दूसरे के सामने प्रस्तुत करना। एग्जाम्पल देखिए, I don't think I manage to put myself across very well in my interview. Myself put across के बीच में आया है तो इस बात का ध्यान रखें। मुझे नहीं लगता कि मैं अपने इंटरव्यू में खुद को अच्छी तरह पेश कर पाया, यानी अपने विचारों को अच्छी तरह से रख पाया, PUT across नहीं कर पाया। Next, he was trying to put across a serious point. वह एक गंभीर बात सामने रखने की कोशिश कर रहा था, PUT across करने की कोशिश कर रहा था। आगे देखिए, did I put across the idea, क्या मैंने विचार रखा, यानी जो मैं सोच रहा था या सोच रही थी वो मैं प्रस्तुत कर पाया। Next, what is the most important thing you try to put across in your book. आप अपनी पुस्तक में सबसे महत्वपूर्ण बात क्या सामने रखने की कोशिश करते हैं, क्या PUT across करने की कोशिश करते हैं आपकी बुक के ज़रिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट phrasal वर्ब क्या कहता है, put down. PUT down के सिंपल मीनिंग की बात करें तो कोई चीज़ नीचे रखना, put down, कीप डाउन, किसी चीज़ को नीचे रख देना, किसी सरफेस पर रख देना। और एक दूसरा मीनिंग है इंसल्ट, यानी कि नीचा दिखाना, क्रिटिसाइज करना। और एक और मीनिंग की बात करें तो किसी को दबाना, क्रश करना, यानी दंगे वगैरह हो तो पुलिस उनको कंट्रोल में कर लेती है, यानी सप्रेस कर लेती है। एक और मीनिंग की बात करते हैं टू रिकॉर्ड और मेक नोट ऑफ समथिंग।
कुछ नोट करना, किसी का नाम लिस्ट में ऐड करना या कहीं रिकॉर्ड में कुछ लिखना, इन सब चीज़ों के लिए put down यूज़ करते हैं। सेंटेंस से आप समझ जाएंगे, सबका एक एक एग्जाम्पल देखते हैं। I put my bag down, मैंने अपना बैग नीचे रख दिया। Put down सिंपल मीनिंग की बात हो रही है, जिसको रख दिया उसको हमने put down के बीच में ले लिया है ऑब्जेक्ट को। Next, why did you put me down in the meeting. यहाँ इंसल्ट या क्रिटिसाइज करने का सेंस आया है। तुमने मीटिंग में मेरी बेइज्जती क्यों की? Why did you put me down. Next, the military were called out to put down the riots. Call out भी एक phrasal verb है जिसका मीनिंग होता है बुलाना। तो मिलिट्री को बुलाया गया किस लिए? To put down the riots, दंगों को सप्रेस करने के लिए, put down करने के लिए, दबाने के लिए। Next, the riots were put down by the local police. स्थानीय पुलिस द्वारा दंगों को दबा दिया गया, सप्रेस कर दिया गया, put down कर लिया गया। चलिए अब देखते हैं कुछ नोट करने के सेंस में, यानी कुछ लिखने के सेंस में। Put down your name and address clearly, अपना नाम और पता साफ साफ लिखें। सिर्फ नाम और पता यानी कुछ स्पेसिफिक लिखना है, वहाँ पर put down यूज होगा, पूरी बुक नहीं छापनी है। Next, please put my name down in football team. कृपया मेरा नाम फुटबॉल टीम में लिख दें। किसी लिस्ट में आप नाम लिखने को कह रहे हैं, ऐड करने को कह रहे हैं, वहाँ पर put down. अब आते हैं नेक्स्ट पर, put forth या put forward. इसका पहला मीनिंग है to suggest an idea for consideration, किसी आइडिया को सोच विचार के लिए रखना। और एक दूसरा मीनिंग है ब्रिंग फॉरवर्ड। ब्रिंग फॉरवर्ड यानी कि जो शेड्यूल टाइम है उससे पहले कुछ कर लेना, बाद में नहीं बल्कि पहले ही उस काम को कर लेना। सेंटेंस देखिए पहले, he put forth a clear logical argument. Put forth यानी उसने सामने रखा विचार विमर्श के लिए क्या, एक स्पष्ट तार्किक तर्क। Next, they put forward many valid reasons for not exporting. Exporting यानी कि निर्यात करना, और उन्होंने ना निर्यात करने के कई सारे वैध कारण सामने रख दिए। वैलिड रीजन उन्होंने put forward कर दिए। Next, you can put forward your suggestion at the meeting. आप बैठक में अपना सुझाव रख सकते हैं, put forward कर सकते हैं। किसी के भी सामने कोई आइडिया विचार विमर्श के लिए रखना यानी put forth या put forward. अब देखिए ब्रिंग फॉरवर्ड के सेंस में ये कैसे काम करेगा। The semifinal has been put forward to 1 P M. Semifinal को तय समय से पहले दोपहर एक बजे रख दिया गया, यानी कि पहले कर दिया गया। The meeting had been put forward an hour. Meeting तय समय से एक घंटे पहले कर दी गई है। अगर मीटिंग का टाइम 11 बजे था तो अब 10 बजे हो गया है। चलिए अब देखिए दूसरा phrasal verb put off. इसका मीनिंग होता है डिले करना, पोस्टपोन करना, टालना, समय आगे बढ़ाना। अभी put forth हमने किया, समय को पीछे ले जाना, पहले कर देना। put off का मीनिंग हो गया अब टाइम को आगे बढ़ाना, टालना।
The meeting has been put off for a day. अब मीटिंग को एक दिन के लिए टाल दिया गया, आगे डिले कर दिया गया। तो put forth और put off दोनों में आप डिफरेंस समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। I need to put off the payment till next week. मुझे अगले हफ्ते तक पेमेंट टालने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी पैसे नहीं हैं तो अगले हफ्ते तक put off करना पड़ेगा पेमेंट को। Next, never put off till tomorrow what can be done today. जो आज किया जा सकता है उसे कल पर कभी ना टालें। Never put off till tomorrow, टालने के लिए put off. क्लियर? चलिए अब आते हैं नेक्स्ट phrasal verb पर, put out. इसका मीनिंग होता है एक्सटिंग्विश करना, यानी कि आग को बुझाना, किसी जलती हुई चीज़ को बुझाना। जैसे सिगरेट अगर पी रहे हैं तो उसे भी बुझाने के लिए put out यूज़ होगा। एक और मीनिंग की बात करते हैं, दुखी होना। put out दुखी होने के लिए, जब आप अपसेट हैं या किसी और को अपसेट कर दें, ऑफेंडेड, दुखी होना, परेशान होने के लिए भी put out यूज़ होता है। चलिए एग्जाम्पल लेते हैं। Would you mind putting your cigarette out please. देखिए वुड you mind एक कंप्लीट फ्रेज है और इसके बाद हमेशा आईएनजी वाला फॉर्म लगता है जिसे हम जेरंड बोलते हैं। क्या आप कृपया अपनी सिगरेट बुझा देंगे? put out कर देंगे। Next, the fire was put out suddenly. आग अचानक बुझ गई या बुझा दी गई। आग अचानक बुझ गई, fire was put out. Next, it took two hours to put out the fire. आग बुझाने में दो घंटे लगे। I hope meaning clear होगा। put out यानी कि आग बुझाना। नेक्स्ट देखिए, he was really put out. यहाँ पर अपसेट होने का मीनिंग है, वह सच में दुखी था। He was really put out यानी कि अपसेट था। Next, she was put out because nobody came to her party. वह दुखी हो गई क्योंकि उसकी पार्टी में कोई नहीं आया। She was put out, वह दुखी हो गई। Now moving to the next phrasal verb, put up. Put up के भी हम दो मीनिंग की बात करेंगे। एक होता है टेम्पोरेरी स्टे, यानी कि कुछ समय के लिए कहीं रुकना और ऐसी जगह रुकना जहां आपके खाने पीने का और रहने का इंतजाम हो सके, अस्थायी रूप से रुकना। और दूसरा मीनिंग होता है किसी नोटिस बोर्ड पर या बुलेटिन बोर्ड पर कुछ लगाना, डिस्प्ले करना या फिर पोस्टर लगाना, उसके लिए भी put up use होता है। एग्जाम्पल लेते हैं, she is putting up at a hostel these days. इन दिनों वह एक हॉस्टल में रह रही है। कहाँ पर put up कर रही है? हॉस्टल में। She is putting up at a hostel. Next, Don't worry, we can put you up for the night. चिंता ना करें, हम आपको आज रात के लिए रुकने दे सकते हैं, हम आपको PUT up करने दे सकते हैं। Next, the students put up a poster on the bulletin board. अब दूसरे सेंस की बात हो रही है। छात्रों ने बुलेटिन बोर्ड पर एक पोस्टर लगाया। पोस्टर लगाना, कोई नोटिस लगाना, वहाँ भी PUT up होगा। I am going to put up the notice. मैं नोटिस लगाने जा रहा हूँ। PUT up, तो आप दोनों सेंस में समझ गए होंगे। तो चलिए अब आते हैं नेक्स्ट phrasal verb पर। इसी PUT up के साथ जब विद लगा देंगे तो मीनिंग कुछ और ही आता है। मीनिंग आता है सहन करना, टॉलरेट करना, बर्दाश्त करना। चलिए एग्जाम्पल देखिए, PUT up with यानी बर्दाश्त करना। I can't put up with the noise any more. मैं अब और शोर बर्दाश्त नहीं कर सकता, यानी कि अब मैं इसके साथ बिल्कुल भी PUT up नहीं कर सकता। Next, I can't put up with your hypocrisy any more. Hypocrisy कहते हैं पाखंड को, दिखावे को। मैं अब और तुम्हारा पाखंड नहीं सह सकता। PUT up with सहना। आगे देखिए, why does she put up with his violent temper. वह उसके हिंसक स्वभाव को क्यों सहती है? Why does she put up with his violent temper. Put up with यानी सहना, और जिसको सहना उससे पहले विद लगेगा। आगे देखिए, we had to put up with haughty behaviour of the director. हमें निर्देशक के घमंडी व्यवहार को सहना पड़ा। तो PUT up और PUT up with दोनों में बहुत अंतर है, तो उस दोनों phrasal verb को आप ध्यान से देख लें। नेक्स्ट देखिए, PUT on, इसके बहुत सारे मीनिंग है, कई सारे सेंस में हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले देखिए, जब आप ड्रेस पहनते हैं, शूज़, मेकअप, वेट गेन कर लेते हैं, इन सब के लिए PUT on यूज़ होगा। She is putting on her makeup, वह अपना मेकअप कर रही है, तो मेकअप करने के लिए PUT on. ऐसे ही जो भी चीज़ आप ऊपर से लगा रहे हैं या पहन रहे हैं उसके लिए आप PUT on यूज़ करेंगे। PUT your shoes on, अपने जूते पहन लो, तो जूते पहनने के लिए भी PUT on यूज़ करेंगे। क्लियर? ऐसे ही आपको कोट पहनना, जैकेट पहनना, कोई भी ड्रेस पहनी उसके लिए भी put on. Why don't you put on your jacket, आप अपनी जैकेट क्यों नहीं पहनते? जब किसी पर्सन का वेट बढ़ जाता है तो उसके लिए भी PUT on यूज़ करते हैं, क्योंकि वो भी तो ऊपर से ही बढ़ गया है। He looks like he has put on weight, वह ऐसा दिखता है जैसे उसका वजन बढ़ गया हो। अब बात करते हैं PUT on की दूसरे मीनिंग में, टू प्रीटेंड। प्रीटेंड यानी कि दिखावा करना, change in way of speaking, feeling, behaviour, इन सब में जब आप चेंज करके दिखाते हैं that means आप प्रीटेंड कर रहे हैं, किसी अलग स्टाइल में बोल रहे हैं, अपनी फीलिंग दिखावे की कर रहे हैं, आपका व्यवहार भी दिखावे का है, तो वहाँ पर हम PUT on यूज़ कर सकते हैं। He put on a sulky expression, उसने एक उदास भाव दिखाया।
He always puts on a British accent. वह हमेशा ब्रिटिश लहजे में बात करता है, ब्रिटिश एक्सेंट में बोलता है। पुट्स ऑन है नहीं, दिखावा करता है। I can't understand whether she is really hurt और she is putting it on. मुझे समझ नहीं आ रहा कि वह सच में दुखी है, सच में हर्ट है या नहीं, या सिर्फ दिखा रही है, यानी कि प्रिटेंड कर रही है, पुटिंग इट ऑन। अब एक और मीनिंग में बात करते हैं, किसी भी डिवाइस को स्टार्ट करने के लिए या ऑन करने के लिए हम PUT on का यूज़ करते हैं। देखिए, please put the light on, कृपया लाइट ऑन कर दें, लाइट को चालू कर दें। किसी भी डिवाइस को स्टार्ट करने के लिए PUT on यूज़ करना है। नेक्स्ट देखिए, don't forget to put the brakes on, brake लगाना ना भूलें। आई होप आपको इसका यूसेज समझ आ रहा होगा। चलिए और सेंटेंस देखिए और प्रैक्टिस कीजिए। My mother put the oven on while I was preparing the mixture for cake. जब मैं केक के लिए मिक्सचर बना रही थी तो मेरी माँ ने ओवन चालू कर दिया, ऑन कर दिया। PUT the oven on. आगे देखिए, I am going to put the music on. मैं म्यूज़िक ऑन करने जा रहा हूँ, रेडियो ऑन कर रहा हूँ या फिर टेलीविज़न ऑन कर रहा हूँ या कोई म्यूज़िक सिस्टम, कुछ भी जो भी आप डिवाइस ऑन कर रहे हैं वहाँ PUT on यूज़ हो जाएगा। गाइज, ये थी आज की वीडियो PUT के phrasal verbs के साथ। इसके बाद जो मैं क्विज पोस्ट करती हूँ उनके आप आंसर देकर प्रैक्टिस ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों के बीच शेयर भी कर दीजिए और चैनल पर न्यू है तो don't forget to subscribe. Thanks for watching the video. जय हिंद, जय भारत।